गरीब लड़की का जादुई शादी का लहंगा। गंगापुर गांव में बिंदिया नाम की एक लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी। बिंदिया दिखने में बहुत ही ज्यादा सुंदर थी। गांव के सभी लड़के उसकी खूबसूरती के पीछे पागल रहते थे, जिस वजह से गांव की बाकी की लड़कियां बिंदिया से जला करती थी। एक दिन बिंदिया नदी से पानी भरने के लिए जा रही थी, तभी करिश्मा नाम की एक लड़की कहती है, बिंदिया तू चाहे दिखने में कितनी भी खूबसूरत क्यों ना हो, हो तो आखिर गरीब भिखमंगी ही ना, और वही रहोगी। तुम हमारी बराबरी कभी नहीं कर सकती, समझे? हम चाहे दिखने में कैसे भी हो, लेकिन हम तुमसे बहुत ही ज्यादा अमीर हैं। करिश्मा, मैं गरीब हूँ तो क्या हुआ, मेरे माता पिता मुझसे बहुत प्यार करते हैं और मैं उनके साथ बहुत ही खुश हूँ। नहीं, तुम्हारे माँ बाप तुमसे प्यार नहीं करते, वो तो तुम्हें अपने घर का बोझ समझते हैं। और देखना, वो बहुत ही जल्दी तुम्हारी शादी कराकर तुम्हें अपने घर से निकाल फेंकेंगे। <laughs> ये बोलकर सभी लड़कियां उसका बहुत मजाक उड़ाती है। ये देखकर बिंदिया उदास हो जाती है और वो नदी से पानी भरकर घर आ जाती है। ऐसे ही कई दिन बीत जाता है। एक दिन बिंदिया की माँ उससे कहती है, बिंदिया बेटी, शहर से तेरे मामा का कॉल आया था, उन्होंने एक बहुत ही अच्छे घर में तेरे लिए रिश्ते की बात की है। नहीं माँ, मैं ये शादी नहीं करना चाहती, और हाँ, आप भी फोन करके मामा को मना कर दो। ये कैसी बात कर रही है बेटी, इतनी मुश्किल से तो इतना अच्छा रिश्ता मिला है। वे लोग बहुत ही खानदानी और रईस हैं, और तो और उन्हें दहेज में भी कुछ नहीं चाहिए। तेरी शादी होगी तो उसी घर में होगी। नहीं माँ, मैं ये शादी नहीं करूँगी, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, मैं शहर जाना चाहती हूँ। मैं शहर जाकर वहाँ नौकरी करूँगी और आपकी और पापा की अच्छे से देखभाल करूँगी। बंद कर अपनी ये बकवास, मैंने और तेरे पिता ने पहले ही फैसला कर लिया है, तेरी शादी होगी तो उसी लड़के से होगी, अब फालतू की बकवास नहीं, समझी? इतना बोलकर उसकी माँ वहाँ से चली जाती है। अगले दिन बिंदिया रोते हुए अपने बॉयफ्रेंड बंटी के पास जाती है और बोलती है, बंटी, बंटी, मैं ये शादी नहीं करना चाहती, कुछ करो बंटी, मेरे घर वाले जबरदस्ती मेरी शादी करवाना चाहते हैं, मैं ये शादी नहीं करूंगी, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और शादी भी मैं तुमसे ही करना चाहती हूँ, अब तुम ही कुछ करो। <laughs>
ये तुम क्या कह रही हो बिंदिया, इसमें भला मैं क्या कर सकता हूँ? मेरे पास तो अभी कोई जॉब भी नहीं है, फिर मैं तुम्हारे घर वाले से किस मुंह से तुम्हारे रिश्ते की बात करूँ? बिंदिया, तुम कुछ दिन और इंतजार करो, मैं अगले हफ्ते ही शहर जा रहा हूँ, वहाँ जाकर पहले अपनी जॉब देखता हूँ, फिर गांव आकर तुम्हारे घर वालों से तुम्हारा हाथ मांगता हूँ।
लेकिन बंटी, इस बीच अगर मेरे घर वालों ने मेरी शादी करवा दी तो?
ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, विश्वास करो।
बंटी बिंदिया को दिलासा देकर वहां से चला जाता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाता है। एक दिन बिंदिया को देखने लड़के वाले आते हैं और लड़के की माँ कहती है, बेटी तो आपकी बहुत ही सुंदर है बहन जी, बस मेरा घर और मेरे बेटे को संभाल ले, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बेटी खाना तो पका लेती हो ना? हाँ, मैं सब कुछ पका लेती हूँ, आप जो बोलोगी मैं वो सब पका दूंगी। हाँ हाँ बहन जी, बहुत ही मेहनती है मेरी बेटी। ये जो सब कुछ भी आप लोग खा रहे हैं ना, ये सब मेरी बेटी ने ही बनाया है। बहुत ही अच्छा खाना बनाती है मेरी बेटी। ठीक है बहन जी, लड़की हमें पसंद है, हम अगले ही हफ्ते शादी करना चाहते हैं।
अगले हफ्ते? बहन जी, इतनी जल्दबाजी में मैं सारा इंतजाम कैसे करूंगा? कुछ समय और दे दीजिए।
देखिए भाई साहब, अगले महीने मेरे बेटे को काम के सिलसिले में विदेश जाना है, तो हम चाहते हैं बेटे के जाने से पहले ही उसकी शादी हो जाए। अगर आप लोग अगले हफ्ते शादी नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, हम कहीं और रिश्ता देख लेंगे। वैसे भी मेरे बेटे के लिए लड़कियों की कमी नहीं है। अरे नहीं नहीं बहन जी, आप लोग तो खामखा ही गुस्सा हो गई। कोई बात नहीं, हम अगले हफ्ते ही शादी का इंतजाम करेंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ ठीक है, जैसा आप लोग कहेंगे हम वैसे ही करेंगे।
उसके बाद वे लोग रिश्ता पक्का करके वहाँ से चले जाते हैं। बिंदिया अपने कमरे में जाकर खूब रोती है। मैं अभी ये शादी नहीं करना चाहती, मैं तो बंटी से प्यार करती हूँ और मैं उसके बिना किसी और से शादी नहीं करूँगी। मुझे तो कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा। हे भगवान, मेरी मदद करो। इधर बिंदिया के माता पिता अपना घर गिरवी रखकर अपनी बेटी की शादी की सारी तैयारियां करते हैं। बिंदिया की शादी में अभी 2 दिन ही बचे थे, तभी लड़के की माँ की बिंदिया की माँ के पास फोन आता है। हेलो बहन जी, सुनिए, लड़की का लहंगा आप लोगों को ही खरीदना पड़ेगा। हम लोग लड़की का लहंगा नहीं लाएंगे, इसलिए आज ही उसका लहंगा बनवा लीजिएगा। लेकिन बहन जी, उस दिन तो आपने कहा था लड़की का लहंगा आप लेकर आएंगी। नहीं नहीं, लहंगा आप लोगों को ही देना पड़ेगा, हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। यही बताने के लिए फोन किया था, अब रखती हूँ। उसके बाद लड़के की माँ फोन रख देती है। ये खबर सुनकर सभी लोग बहुत ही ज्यादा चिंता में पड़ जाते हैं।
बिंदिया की माँ, सारे पैसे तो शादी की तैयारी में ही खर्च हो गए, अब लहंगा किस पैसे से खरीद कर लाएंगे?
देख लिया ना माँ आपने, मैंने पहले ही कहा था मैं ये शादी नहीं करूंगी, लेकिन आप लोगों ने मेरी बात नहीं मानी। ये लोग भी बाकी सबकी तरह ही निकले ना। ये बोलकर बिंदिया नदी के किनारे चली जाती है और वहीं बैठकर बंटी को याद करके खूब रोती है। तभी बिंदिया देखती है नदी में एक बक्सा बह रहा है। बिंदिया उस बक्से को पानी से निकालकर उसे खोलती है। बक्से को खोलते ही बक्सा चमक उठता है और उस बक्से के अंदर से एक बहुत ही सुंदर परी बाहर आती है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटी, तुमने आज बरसों के बाद मुझे इस बक्से से आजाद कर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। आप कौन हैं आप, और आप इस तरह बक्से के अंदर कैसे जिंदा रह रही थी? मैं परी लोक की विशाखा परी हूँ। मुझे एक जादूगरनी ने धोखे से इस बक्से में बंद कर दिया था, लेकिन आज तुमने मुझे इस बक्से से आजाद कर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। पर तुम इतने उदास क्यों हो? क्या बताऊं परी जी, कल मेरी शादी होने वाली है और मैं अपनी इस शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। बिंदिया, ये लो, ये तुम्हारी शादी का जादुई लहंगा है। ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए शादी का तोहफा है। जाओ बेटी, तुम्हारी जिंदगी में तुम्हें तुम्हारी सारी खुशियाँ मिलेंगी। उसके बाद वो परी जादुई लहंगा देकर वहाँ से गायब हो जाती है। मेरी खुशियाँ तो बंटी से ही थी परी जी, लेकिन ये शादी करने के बाद मेरी जिंदगी खुशियों से नहीं बल्कि गम से भर जाएगी। खैर, उसके बाद बिंदिया वो लहंगा लेकर घर आ जाती है और अपने माँ पिताजी को वो लहंगा दिखाती है। लहंगा देखकर सभी लोग बहुत ही खुश होते हैं, लेकिन बिंदिया अभी भी बहुत उदास थी। वो अपने कमरे में जाकर फिर से रोने लगती है। वो पूरी रात बंटी को याद करके बहुत रोती है। अगले दिन बारात आती है। बिंदिया अपना लहंगा पहनकर अच्छे से तैयार होती है। वो बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रही थी, लेकिन अंदर से वो बहुत ही ज्यादा दुखी थी। सभी लोग बिंदिया के लहंगे की बहुत ही ज्यादा तारीफ करते हैं। तभी लड़के की माँ बिंदिया के माता पिता से कहती है, देखिए भाई साहब, उस दिन तो हम लोग जल्दबाजी में लेन देन की बात करना ही भूल गए थे। वैसे तो हमारे बेटे के लिए लड़कियों की लाइन लगी रहती है, लेकिन हमने आपकी बेटी को पसंद किया है, तो इसलिए अभी आपको दहेज में सिर्फ 5 लाख रुपए ही देने होंगे, तभी ये शादी हो पाएगी।
बहन जी, इतनी जल्दी इतने सारे पैसों का इंतजाम हम कहाँ से करेंगे?
देखिए, वो सब तो मैं नहीं जानती, अगर पैसे नहीं दिए फिर ये शादी भी नहीं होगी। हम लोग अभी बारात वापस लेकर चले जाएंगे।
नहीं नहीं, मैं आपके पैर पकड़ता हूँ, गरीब बाप पर थोड़ा तो तरस खाइए।
तभी बिंदिया गुस्से में वहां आ जाती है और बोलती है, बहुत हो गया आप लोगों का, मैं कब से आप लोगों की बकवास सुने जा रही हूँ। आप लोग यहाँ शादी करने आए हैं या फिर अपने बेटे का सौदा करने? अरे आप क्या ये रिश्ता तोड़ के जा रही हैं? मैं खुद ही आप जैसे लालची लोगों के घर शादी ही नहीं करना चाहती। अरे लड़की, अरे इस लड़की की तो अभी से ही जुबान कैंची की तरह चल रही है। अगर ऐसी लड़की से हमारे बेटे की शादी हो जाती फिर हमारा क्या होता। चल बेटे, हमें ये शादी नहीं करनी। जादुई लहंगा, चल दिखा अपना कमाल। इन लालची माँ बेटे की वो हालत कर ताकि ये कभी जिंदगी में किसी से दहेज लेने से पहले 100 बार सोचे। बिंदिया के इतना कहते ही जादुई लहंगा उन दोनों माँ बेटों को हवा में उल्टा लटका देती है। बेटी, हमें माफ कर दो बेटी, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमें नीचे उतारो, हम अब कभी किसी से दहेज नहीं लेंगे, हमें जाने दो, हमें छोड़ दो।
बेटी छोड़ दे इन्हें, दो।
अपने पिता की ये बात सुनकर बिंदिया उन्हें छोड़ देती है और वे लोग मारे डर के वहाँ से भाग जाते हैं। हे भगवान, ये क्या हो गया? हम मेरी बेटी से कौन शादी करेगा? हम तो लुट गए, बर्बाद हो गए। बिंदिया की माँ रो ही रही थी, तभी उधर से बंटी आता है और कहता है,
अंकल आंटी रोइए मत, मैं आपकी बेटी बिंदिया से बहुत प्यार करता हूँ और मैं आपकी बेटी बिंदिया से शादी करूँगा।
ये सुनकर बिंदिया बहुत ही खुश हो जाती है। हाँ माँ पापा, मैं भी बंटी से बहुत प्यार करती हूँ और मैं भी बंटी से शादी करना चाहती हूँ। शायद मुझे मेरे प्यार से मिलाने के लिए ही उस परी ने मुझे ये जादुई लहंगा दिया था और ये सब इसी जादुई लहंगे की वजह से हुआ है। उसके बाद बिंदिया सभी को उस जादुई लहंगा के बारे में बताती है। सभी लोग को बंटी भी पसंद आ जाता है और फिर बड़े ही धूमधाम से उसी मंडप पर बिंदिया और बंटी की शादी हो जाती है और बिंदिया खुशी खुशी बंटी के साथ रहने लगती है।
जादुई दो नेल पॉलिश का जादू। बहुत समय पहले की बात है, नीरजपुर गांव में सोनाक्षी नाम की एक लड़की अपनी सौतेली मां विमला और सौतेली बहन नायरा के साथ रहा करती थी और उसके पिता विनोद अक्सर काम के सिलसिले से शहर में ही रहा करते थे, क्योंकि सोनाली जब 5 साल की थी तभी उसकी मां की किसी बीमारी की वजह से मौत हो जाती है और अपनी मां के जाने के बाद सोनाली बिल्कुल अकेली पड़ जाती है और अपनी बेटी को इस तरह दुखी देखकर विनोद विमला से दूसरी शादी कर लेता है ताकि सोनाली को मां का प्यार मिल सके। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि विमला की पहले से ही एक बेटी थी जिसका नाम नायरा था और वो दोनों माँ बेटी बहुत ही ज्यादा लालची थी और विनोद के जाते ही वो लोग सोनाली के ऊपर अत्याचार करना शुरू कर देते हैं। उससे घर का सारा काम करवाया करते थे और सोनाली को हमेशा अपने घर की नौकरानी बताया करते थे और ये सब होता देखकर सोनाली को बहुत बुरा लगता था।
मेरी सौतेली माँ और मेरी सौतेली बहन कितनी ज्यादा बुरी है। इन लोगों ने तो सिर्फ पैसों के लालच में मेरे पिताजी से शादी की है। पर ये सारी बातें मैं अपने पिताजी को कैसे बताऊं? मेरे पास तो मोबाइल भी नहीं है। और इस तरह सोनाली अपनी सौतेली माँ और सौतेली बहन के अत्याचारों से बहुत ही ज्यादा दुखी थी, लेकिन वो फिर भी चुपचाप उन लोगों के अत्याचारों को सहा करती थी। तभी एक दिन जब सोनाली घर की साफ सफाई कर रही होती है, उसी समय नायरा के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो मन ही मन सोचती है, अरे क्या बात है, आज ये सोनाली की बच्ची तो बड़े ही आराम से काम कर रही है, कुछ ना कुछ तो खुराफाती करना ही पड़ेगा। इतना कहकर नायरा रसोई में से तेल गरम करके लाती है और सोनाली के हाथ में गिरा देती है, जिसकी वजह से सोनाली का हाथ बुरी तरह से जल जाता है और वो दर्द से चिल्ला उठती है। और उसे इस तरह दर्द से तड़पता देखकर नायरा को बहुत अच्छा लगता है। तभी सोनाली कहती है, आह नायरा, ये तुमने क्या किया? तुम्हें पता है मेरा हाथ बहुत ज्यादा जल रहा है। अरे भला इसमें मेरी क्या गलती है, तो खुद ही बीच में बैठकर पोछा लगा रही है। मैं तो बस माँ के पैरों की मालिश करने के लिए तेल गरम करके ले जा रही थी। और वैसे भी तेरी हिम्मत कैसी हुई मुझसे सवाल करने की? रुक जा, अभी माँ से तेरी शिकायत करती हूँ। इतना कहकर नायरा अपनी माँ विमला के पास जाती है और उसे सोनाली की झूठी शिकायत कर देती है, जिसके बाद विमला गुस्से में सोनाली के पास जाती है और उसे बहुत मारती है और कहती है, खबरदार जो तूने मेरी बेटी से इस तरीके से बात की तो मैं तेरी खाल उधेड़ दूंगी, समझी? चल जा और रसोई में जाकर अपना काम कर। लेकिन माँ, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, वो तो नायरा। लगता है तुझे मेरी बात समझ में नहीं आई, इसलिए अब यहाँ खड़े खड़े बकवास करना बंद कर और चुपचाप जाकर अपना काम कर। इतना सुनकर सोनाली चुपचाप रसोई में जाती है और सबके लिए नाश्ता बनाने लगती है और रोते हुए अपनी माँ को याद करती है। <laughs> माँ, काश आज आप मेरे साथ होती तो मुझे इन लोगों के इस अत्याचार को सहना नहीं पड़ता। ये लोग हर रोज मेरे साथ ऐसा ही करते हैं। <laughs> जहाँ सोनाली इतना कह ही रही होती है कि तभी उसे विमला जोर से आवाज लगाती है, अरे करमजली, कहाँ मर गई? नाश्ता क्या कल लेकर आएगी? यहाँ हमारे पेट में चूहे कूद रहे हैं। इतना सुनते ही सोनाली फटाफट से सबके लिए नाश्ता बनाकर उन्हें दे देती है और फिर से घर के कामों में लग जाती है और शाम का बचा हुआ खाना खाकर ही वो सो जाती है। तभी अगले दिन जब उसकी आंख खुलती है तो वो महसूस करती है कि उसकी तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब है। उसी समय वो कहती है, अब क्या होगा?
मुझे तो बहुत तेज बुखार है और मैं ऐसे में घर का सारा काम कैसे कर पाऊंगी? मुझसे तो खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। इतना कहकर सोनाली अपने बेड पर ही पड़ी रहती है कि तभी विमला उसे आवाज लगाते हुए उसके कमरे में आती है और कहती है, क्यों री, आज घर के सारे काम क्या तेरी मरी हुई माँ करेगी जो तू अभी तक सो रही है? चल जल्दी उठ और हम सबके लिए नाश्ता बना। माँ, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, बस आज के लिए मुझे आराम कर लेने दीजिए, कल से मैं खुद घर के सारे काम कर लिया करूंगी। मुझे तेरे ये बहाने नहीं सुनने हैं, इसलिए चुपचाप खड़ी हो और काम कर। मुझे 5 मिनट में नाश्ता तैयार चाहिए, समझी? इतना कहकर विमला वहाँ से चली जाती है, जिसके बाद सोनाली हिम्मत करके खड़ी होती है। तभी वो देखती है कि उसके सामने उसकी मरी हुई माँ की आत्मा खड़ी होती है और ये देखकर सोनाली फूट फूट कर रोती है और कहती है, <laughs> माँ आप आ गई, आप मुझे छोड़कर क्यों चली गई थी माँ? <laughs> आपको पता है ये लोग मुझ पर कितना अत्याचार करते हैं, मुझसे अब और ये सब बर्दाश्त नहीं होता है माँ। <laughs> मुझे सब पता है मेरी बच्ची कि ये लोग तुझ पर किस तरह से अत्याचार करते हैं, इसलिए आज मैं यहाँ तेरी मदद करने के लिए आई हूँ। मेरी बच्ची ये ले, ये 2 रंग की jadui नेल पॉलिश है। इस गुलाबी वाली नेल पॉलिश को लगाते ही तेरी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी और इस गोल्डन वाली नेल पॉलिश को लगाते ही तो जो कुछ भी मांगेगी तेरी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएगी। इतना कहकर सोनाली की माँ उसे 2 रंग की jadui नेल पॉलिश देकर वहाँ से गायब हो जाती है, जिसके बाद सोनाली गुलाबी रंग की नेल पॉलिश अपने हाथों पर लगा लेती है और उसे लगाते ही उसकी तबीयत पूरे तरीके से ठीक हो जाती है। जिसके बाद सोनाली गोल्डन नेल पॉलिश लगाकर जैसे ही रसोई में जाती है तो वैसे ही रसोई में सारा खाना अपने आप बनकर तैयार हो जाता है और वो 5 मिनट से पहले ही सबके लिए नाश्ता लगा देती है। और इस तरह अब वो अपने घर के सारे काम बड़े ही आराम से कर लिया करती थी। और ऐसे ही समय गुजरने लगता है। तभी नायरा सोनाली को इस तरह खुश देखकर मन ही मन सोचती है, अरे आजकल ये सोनाली की बच्ची बड़ी खुश नजर आती है, आखिर बात क्या है? माँ चाहे इससे जितना भी काम करवा ले, ये फिर भी चुपचाप बड़े ही आराम से सारा काम कर लेती है। लेकिन कोई बात नहीं, इसे परेशान करने का तो मैं एक भी मौका नहीं छोड़ूंगी। इतना कहकर नायरा अपनी माँ के कमरे में जाती है और अपनी माँ की लाई हुई नई साड़ी के ऊपर नेल पॉलिश गिरा देती है, जिसके बाद वो सोनाली के पास आकर उससे कहती है, सुन सोनाली, तू जाकर सबसे पहले माँ का कमरा साफ कर दे, बहुत गंदा पड़ा है।
वरना माँ तुझे बहुत मारेगी। ठीक है, मैं अभी जाकर माँ का कमरा साफ कर देती हूँ। इतना कहकर सोनाली विमला का कमरा साफ करने के लिए चली जाती है। तभी उसके नजर बेड पर पड़ी साड़ी पर पड़ती है और वो कहती है, अरे ये तो वही साड़ी है ना जो माँ कल खरीद कर लाई थी, पर इस पर ये नेल पॉलिश किसने गिरा दिया? सोनाली इतना सोच ही रही होती है कि तभी नायरा अपनी माँ को बुला कर ले आती है और सारा इल्जाम सोनाली के ऊपर डाल देती है, जिसके बाद विमला को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहती है, क्यों रे करमचली, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी नई साड़ी को इस तरह खराब करने की? हाँ, आज तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, रुक जा तू। नहीं माँ, ये सब मैंने नहीं किया, प्लीज मेरी बात का विश्वास कीजिए। देखा माँ, एक तो गलती करती है, ऊपर से सफाई भी दे रही है। माँ आज अब इसे छोड़ना मत। सही कहा सोनाली, तो इसी वक्त मेरे घर से निकल जा और दोबारा अपनी शक्ल मत दिखाइयो। इतना कहकर विमला सोनाली को घर से बाहर निकाल देती है, जिसके बाद सोनाली अपनी दोनों जादुई नेल पॉलिश लेकर घर से बाहर चली जाती है और रोते हुए अपनी जादुई नेल पॉलिश से कहती है, <laughs> हे मेरे जादुई नेल पॉलिश, मुझे एक फोन दे दो ताकि मैं अपने पिताजी को अपनी इस हालत के बारे में बता सकूं। सोनाली के इतना कहते ही उसके पास फोन आ जाता है और फोन के मिलते ही वो अपने पिताजी को फोन करके सारी बातें बता देती है, जिसके बाद सोनाली के पिता तुरंत फ्लाइट पकड़कर उसके पास आ जाते हैं और कहते हैं,
मेरी बच्ची तो आज तक इतना सब कुछ सहती रही, पर तूने एक बार भी मुझे बताना जरूरी नहीं समझा।
मुझे माफ कर दीजिए पिताजी, पर मैं क्या करती, माँ मुझे कभी फोन लेने ही नहीं देती थी।
कोई बात नहीं बेटा, अब मैं आ गया हूँ ना, अब मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा।
इतना कहकर विनोद सोनाली का हाथ पकड़कर उसे घर में ले जाता है, जिसके बाद विमला सोनाली के साथ उसके पिता को देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाती है और कहती है, अरे आप कब आए जी? और सोनाली बेटा, तुम कब से बाहर घूम रही हो? मैंने तुम्हें कहा था ना कि चलकर खाना खा लो, पर तुम हो कि मेरी बात सुनती ही नहीं हो।
बस करो विमला, अब मेरे सामने और दिखावा करने की जरूरत नहीं है। मुझे मेरी बेटी ने सब कुछ बता दिया है कि तुम किस तरह अब तक इस पर अत्याचार करती आई हो, लेकिन अब नहीं। अरे तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए। मैंने तुमसे शादी इसलिए की थी ताकि तुम मेरी बेटी का ख्याल रख सको, ना कि उसको नौकरानी बनाकर घर में सारे काम करवाओ। इसलिए तुम इसी वक्त अपनी बेटी को लो और मेरे घर से निकल जाओ। तुम्हारा अब इस घर में कोई काम नहीं है।
विनोद की ये बात सुनकर विमला और उसकी बेटी सोनाली से हाथ जोड़कर उससे माफी मांगने लगते हैं, लेकिन विनोद उनकी एक नहीं सुनता और उन्हें धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देता है, जिसके बाद वो दोनों माँ बेटी रोड पर आ जाती हैं और उन्हें उनके किए की सजा मिल जाती है। और विनोद अपनी बेटी को लेकर शहर चला जाता है और अब दोनों बाप बेटी मिलकर एक हंसी खुशी जीवन जीने लगते हैं।